दोस्तों, मुझे तो सच में यकीन ही नहीं हो रहा है कि अप्रैल मंथ की इतनी तड़कती भड़कती धूप में भी हमारे winter flower plants अभी तक तरक्की कर रहे हैं। तो भाई सच में लाजवाब निकले हैं ये। तो आज मैं इनका फुल फुल रिव्यू देने वाली हूँ अपने winter flower plants का। तो इसीलिए वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जय श्री राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हम सब काफ़ी समय के बाद मिल रहे हैं फिर से। और पूरे तीन दिन पहले मैं एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि ये मेरी लास्ट वीडियो है अपने terrace garden की। तो आप सभी पूछ रहे थे कि आपको एकदम से क्या हो गया और ये लास्ट वीडियो क्यों है। तो भाई मेरी थोड़ी ना कंडीशन ख़राब चल रही थी, उस वजह से मैंने कहा था कि ये लास्ट वीडियो है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था ना कि बस इसके बाद तो भाई मेरा तो काम होने वाला है। तो मैंने सोचा डेयर सब्सक्राइबर्स फिर ये ना कहें कि निकिता जी गायब ही हो गई हैं, इसीलिए मैंने पहले ही आप सबको वार्निंग दे दी थी कि ये मेरी लास्ट वीडियो है। भगवान जी की कृपा से अब सिचुएशन फिर से ठीक हो रही है और मैं भी अब धीरे धीरे ठीक हो रही हूँ, तो मैं बैक टू वर्क आ चुकी हूँ। और चलो आज आप सबको दिखाती हूँ, क्या दिखाती हूँ कि मेरे जो समर फ्लावर प्लांट और साथ में winter flower plants जो हैं उनकी कंडीशन कैसी है, क्योंकि ढेर सारे plants अभी ना मरना शुरू हो चुके हैं। क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अप्रैल मंथ की आज कितनी डेट है, ट्वेंटी फोर है। मतलब इस महीने में भी काफ़ी ज़्यादा तड़कती भड़कती धूप होती है और उस तड़कती भड़कती धूप में भी हमारे winter flower plants जो हैं वो कुछ इस तरह से तरक्की कर रहे हैं, मतलब उनके फूल अभी तक खिल रहे हैं। बट कुछ plants हमें टाटा बाय बाय कर चुके हैं। और जब मैं बीमार थी वो तभी मुझे टाटा बाय बाय कर गए थे, तो मैंने कल उनको जड़ के साथ निकाल दिया और उनकी जगह नए plants को लगा दिया है। तो वो आज सारी चीज़ें आप सबके साथ शेयर करूँगी मैं, जो कि मेरे गार्डन में अभी हो रही हैं हमारे flower seeds वाले plants के साथ। और कुछ के रिव्यूज़ भी दूंगी मैं, जैसे कि कुछ हमारे सीड्स वाले plant थे जो कि अभी फ्लावरिंग नहीं कर रहे थे, तब फ्लावरिंग नहीं कर रहे थे, बट अब फ्लावरिंग करना शुरू कर चुके हैं, तो उनके साथ में रिव्यूज़ भी दे दूंगी। इसीलिए वीडियो को पूरा देखें। और ये देखो भाई, ये ना भाई जब से मैंने गार्डन का काम छोड़ा है ना, तब से इन्होंने अपना कब्जा जमा लिया है मेरे पूरे गार्डन में। मतलब हर एक फूल पे, हर एक पौधे पे कुछ इस तरह से ये उनको खाए जा रही हैं, खाए जा रही हैं। तो मैं इनको मारती तो नहीं हूँ, बट यहाँ से इनका सुसाइड करवा देती हूँ, मतलब इस तरह से इनको फेंक देती हूँ। और इनकी हड्डियाँ तो होती नहीं है, ये मरते तो हैं नहीं, ये नीचे जाके मेरे को लगता है फिर से ऊपर आ जाते हैं, तभी वही ये ख़त्म ही नहीं होते हैं कभी। चलो अच्छा, बातें बहुत होगी, अब कार्य को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये जो हमारा स्टॉक प्लांट है, काफ़ी ब्यूटीफुल सा पौधा है और मुझे ये सच में लाजवाब लगा, काफ़ी प्यारा कलर है, देख सकते हैं आप दो, आप दो अलग-अलग शेड्स में निकला है कलर, और मुझे तो काफ़ी ज़्यादा प्यारा कॉम्बिनेशन भी लगा इसका।
और ये भी मैंने मीशो winter flower seeds द्वारा ग्रो किया था। फिर ये हमारा अलाइज़म तो आपने देखा ही ना। और इसके ये जो आप देख रहे हैं ना, ये इसके बीज हैं भाई। तो इसके बीज एक दो नहीं, ढेर सारे बीज हैं। तो मैं तो नहीं सोच रही हूँ इसे कलेक्ट करने की, क्योंकि ऑटोमेटिकली यहाँ पे गिरते हैं। और ये लग रहा है मुझे कि वही है, ये तैयार हो रही है छोटे छोटे से, देखो बीच में। तो ये इसी तरह से तैयार होते रहेंगे इस मिट्टी में, क्योंकि मैं मिट्टी भी चेंज नहीं करती हूँ, मिट्टी भी ऐसे रहने देती हूँ, इनको कलेक्ट नहीं करूँगी, इनको ऐसे रहने दूँगी। देखो बीज बीज बीज। अलाइज़म भी अभी तक हमारा चला हुआ है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो हमारे डेलियाज भी एक winter flower plant है और देख सकते हैं आप अभी तक इतने सुंदर तरीके से फ्लावरिंग कर रहे हैं और प्यारे भी काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं। देखो, और फिर आते हैं हमारे अफ्रीकन मैरीगोल्ड्स जो कि काफ़ी अच्छे से तरक्की कर रहे हैं और जो हमें लगता है कि फ्लावरिंग पॉइंट जो है वो मुरझा चुका है या ठीक नहीं है, उसे हम कट करके बीच में ही डाल देंगे, ठीक है, ताकि बाकियों पे ये फोकस कर सके। और ये वाला तो मुझे सताजड़ी लग रहा है। हमारे यहाँ पे इस तरह के सिंगल पेटल्स वाले को ना सताजड़ी कहा जाता है और ये वाले मुझे बहुत प्यारे लगते हैं। और कलर्स भी देखो, डिफरेंट कलर्स हैं, सुंदर कलर लग रहे हैं। और इसी के साथ साथ जो हमारे घर के plants हैं, जैसे कि हमारा ये सुंदर सा गार्डन रोज़, भाई इसने खिलना शुरू कर दिया है और खिल तो ऐसे रहा है कि भाई मज़ा आ रहा है इसे देख के। देखो कितना प्यारा सा लग रहा है ना ये। और ये देखो, उसके बाद भाई ये हमारा winter flower plant है, हमारा सुंदर सा डेलिया जो कि काफ़ी अच्छे से तरक्की कर रहा है, टोकरी वाले पॉट में लगाया है। और ल्यूपिन लगाया था ना हमने यहाँ पे, आपको याद है ना, छोटा सा, और उसके ऊपर छोटे छोटे से फूल खिलते थे लाइन वाइज, तो वो अब जा चुका है। अप्रैल मंथ में वो चला गया है और फूल उसके पूरे मुरझा चुके थे और साथ में जो उसकी फूल थे वो फलियों का रूप ले चुके थे, मतलब बीज बन चुके थे, तो मैंने उनको कलेक्ट करके रख लिया। अब इस winter flower plant वाली टोकरी में एक मैरीगोल्ड है और साथ में है हमारा डेलिया, बाकी इसमें से सब कुछ जा चुका है। और ये देखो दोस्तों, अब मैं आगे बढ़ ही रही थी तो मुझे ऐसा लगा कि ये पत्ता किसी ने काटा हुआ है, चलो पीछे करके देखती हूँ। और ये देखिए भाई, जो काटा है वो पीछे ही इसके बैठा है, तो इसको भी मैं यहाँ से निकाल ही देती हूँ कि चल तुझे बहुत भूख लगी है तो इसके साथ ही चली जा तो। ये है हमारे डियर कैटरपिलर्स, इनसे बटरफ्लाई बनती है ना, कमेंट कर देना। और उसके बाद देखिए दोस्तों, हमारे सुंदर से एनुअल क्रिसेंथेमम, जिन्होंने सच में लाजवाब फ्लावरिंग की है। मुझे तो ना सच में बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है कि जब ये चले जाएंगे तो इनकी जगह कौन लेगा, इतनी सुंदर तो कोई है ही नहीं। इस चिंता में मैं अब पड़ चुकी हूँ और इसी चिंता चिंता में मैंने कुछ ना सीड्स और मंगवाए हैं, वो आपको मैं जब आएंगे तब बताऊंगी, अभी थोड़ा ना बता दूंगी सब कुछ। सच में ये तो बहुत लाजवाब है, सच में कमाल की चीज़ है ये, इसे तो मैं हर बार ऐड करूंगी अपने गार्डन में। और अप्रैल मंथ भाई 24 डेट है, अभी तक ये फ्लावरिंग कर रहा है, तो भाई कमाल है ये। और डियर सब्सक्राइबर्स मुझे पूछ रहे थे कि आपके पौधे जलते क्यों नहीं हैं, विंटर वाले भी अभी तक कैसे चल रहे हैं। तो भाई हर बार की तरह एक ही आंसर है, मैंने लेट लगाए थे और लेट का लेट ही नतीजा मिला।
और लेट का नतीजा अभी तक चला हुआ है। और मैं हिमाचल में रहती हूँ, उस वजह से हमारे यहाँ पे इतनी ज़्यादा धूप नहीं पड़ती है कि plant हमारे जल बुझ जाएँ, तो उसी वजह से ये अभी तक खिलते हैं। और देख सकते हैं आप कुछ कुछ पत्तियाँ तो मेरी भी मुरझाई हैं क्योंकि मैंने कुछ टाइम तक केयर नहीं की, ना इनको पानी दिया टाइम टू टाइम, जो भी इनकी नीड थी वो नहीं कर पाई पूरी, उस वजह से कुछ पौधे हमें टाटा बाय बाय कर चुके हैं, बट कुछ काफ़ी सुंदर तरीके से अभी भी खिल रहे हैं। पहले ना हम winter flower plants की बात कर लेते हैं, उसके बाद समर्स वालों की बात करते हैं, ओके। और भाई हमारे सुंदर से कैलेंडुलाज जिनके फूल अभी छोटे हो चुके हैं ऑटोमेटिकली, इनका साइज़ ऑटोमेटिकली बिल्कुल इस तरह का आ रहा है। अब देख सकते हैं आप सभी, इतना इतना साइज़ आ रहा है। जो हमारा क्या होता है ये फ्लावर पॉइंट होता है ना, इसका साइज़ ही छोटा हो गया है। और ये वाला तो ठीक है, और बाकी भी इसी तरह से हो रहा है। ये खिलते तो हैं बट छोटे साइज़ के खिलते हैं। उसके बाद ये हमारा ये कॉस्मोस है, ये आपने नाम बताया था यार, हर बार भूल जाती हूँ, इस बार मत बताना, मैं तो मेरा तो दिमाग ही नहीं है ना। तो ये भी ना खिल रहा है, ये देख सकते हैं आप भिंडी की तरह यहाँ पे फ्लावरिंग पॉइंट इसके निकल रहे हैं। बहुत जल्द ये हमारे गार्डन में दस्तक देगा। और पहले इसकी बहुत बड़ी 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 पत्तियाँ थी जो कि कुछ इस तरह से काली पीली पड़ी, तो मैंने उनको हटा दिया। और इनके ना ये पीले पीछे पीले पड़ने के पीछे का रीज़न, इनको पलट के देखना आपको सामने दिखाई देगा, रेड रेड छोटू छोटू से कीड़े मकोड़ू दिखाई दे रहे हैं ना, तो भाई यही तो कांड कर रहे हैं इनका, यही तो इनको ख़राब करते हैं। मैं तो इसे भी हटाने की सोच रही हूँ, बट अब मुझे पता है कि ये भी जाने वाला है कुछ ही समय में, क्योंकि ये भी एक winter flower plant है। तो सोच रही हूँ चलो भाई जितने दिन खाना है खा लो, फिर पता नहीं कब मौका मिलेगा आपको इन सबको खाने का। और इसी के साथ साथ दोस्तों आपको एक और सुंदर सी अपडेट देती हूँ। मेरे गार्डन में खिल रहा है रेड रोज़, काफ़ी प्यारा है। और ये मैंने कटिंग से ग्रो किया है, यहाँ पे खिला हुआ था, इतना बड़ा था यार। मैं जब बीमार थी ना, मैं बड़ी मुश्किल से गार्डन में आई थी स्पेशली इसको देखने के लिए। डेली आती थी, डेली कि आज खिलेगा कल खिलेगा। इसने बहुत टाइम लिया यार खिलने में, बट जब खिला तो सच में आधी बीमारी तो मेरे ऐसे दूर हो गई फिर इनको देख के। सच में पौधे जो है ना वो रियल थेरेपी का काम करते हैं। इसी तरह से बाकी भी फ्लावरिंग पॉइंट्स खिल रहे हैं और भाई कुछ टहनियाँ नीचे मुरझा रही हैं तो उनको निकाल देंगे कुछ इस तरह से। बाकी ये भी काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं। कटिंग देख लो, ऐसे लगाती हूँ मैं और लग जाती है। <laughs> और इसके बाद फिर से हमारा डेलिया, और वो भी डेलिया, और वो भी डेलिया। ये देखो भाई, खड़ी होके दिखाती हूँ, ये देखो डेलियाज। है कोई कमी? लग रहा है इनको पता कि हमारा सीज़न जा चुका है तो हम भी चले ना भाई, इन्होंने तो खेलने में मज़े लिए हुए अपने। और फिर से हमारा आता है कैलेंडुला, बकेट वाला कैलेंडुला, जो कि अब मुझे लग रहा है कि मुझे यहाँ से निकाल देना चाहिए। आज मैं जा रही हूँ कहीं बाहर, तो मैं सोच रही हूँ आज कुछ plant या कुछ सीड्स वगैरह कुछ ले आऊँगी बाहर से, क्योंकि अब मुझे लग रहा है कि मेरे गार्डन में फूलों की कमी होने वाली है। जो समर फ्लावर plant है ना, वो इतने इतने फूलों वाले plant नहीं है जितने ये थे। देखो कितने ज़्यादा थे ये।
तो इन सबने रौनक लगाई हुई थी, बट ये मुझे छोटे से लग रहे हैं और इतने अच्छे भी नहीं लग रहे हैं। चलो इनका रिव्यूज़ बाद में दे। उसके बाद आगे बढ़ेंगे। ये देखो भाई, ये भी बहुत प्यारा है। <laughs> देखो कितनी सुंदर सुंदर से हैं ये एनुअल क्रिसेंथेमम, सच में भाई तू मत जा। और उसके बाद देखिए दोस्तों, हमारे स्वीट विलियम के जो सीड्स हैं, जो कि एक winter flower plants के सीड्स थे, तो भाई ये भी अब खिल रहे हैं और इनका साइज़ देख सकते हैं आप कितने बड़े बड़े हैं ये, और कुछ इस तरह से खिल रहे हैं। ये भी मैंने मीशो winter flower seeds द्वारा ग्रो किए हैं। अच्छे हैं ना। जो फ्री में मैंने चीज़ ग्रो की है वो है मेरा सुंदर सा ग्लैरेडिया। ग्लैरेडिया के सीड्स मेरे घर में पड़े हुए थे, मैंने ऐसे फेंक दिए थे, मुझे नहीं पता था कि ये इतने सुंदर फूल देगा। और यहाँ पे देखो सेना लगी हुई है, सेना। और ये भी हमारा एक winter flower plant है जो कि हमारा डेलिया, ये भी खिल रहा है। और ये देखिए भाई सुंदर से रोज़ की कटिंग, काफ़ी प्यारा है। और भाई मैंने आप सबको कहा ना, धूप काफ़ी ज़्यादा थी, पौधों को पानी दे नहीं पाई, तो इसके बीच वाला जो पॉइंट था यहाँ पे फूल खिल रहा था, बट वो खिलने से पहले ही मुरझा गया, तो मैंने कल उसे तोड़ ही दिया। मैंने बोला बाय। और इसी के साथ साथ माता श्री फ्री के पौधे लाए थे ना, ये देखो पॉपी फ्लावर अभी तक हमारा खिल रहा है, मतलब खिलने वाला है पॉपी फ्लावर हमारा। बहुत जल्द आपको winter flower plant मई में मई में भी देखने को मिलेंगे मेरे गार्डन में। और ये देखो भाई सुंदर सा ग्लैरेडिया, मैं रोक नहीं पा रही हूँ यार इनको दिखाने से ना। और ये येलो कलर में भी खिल रहा है, मुझे तो बहुत प्यारे लग रहे हैं इनके कॉम्बिनेशंस। और ये जो साइकिल वाले भाई ऐसे लिए था, अंकल से लिया था मैंने plant एनुअल क्रिसेंथेमम का, ये सिंगल पेटल वाला है, बट चलो काम चला हुआ, काफ़ी अच्छा निकला। चालीस रुपये का लिया था मैंने ये, चालीस रुपये। यहाँ पे मैंने अपना पूरा गार्डन ही पूरे एक सौ चार रुपये का तैयार किया। और भाई हमारे यहाँ पे क्या था, आइस फ्लावर ना, वो मैंने कल ही निकाला है क्योंकि वो पूरी तरह से मुरझा चुका है और उसकी जगह पे मैंने ये समर फ्लावर plant लगा दिए हैं। एक मैंने ग्लैरेडिया लगाया है और इसका नाम तो अभी तक पता नहीं है, तो आप कमेंट कर दें। और फेलोक्स जो है हमारा वो भी लेट फ्लावरिंग कर रहा है, बट काफ़ी प्यारी फ्लावरिंग कर रहा है, सदाबहार का भाई लग रहा है मुझे और काफ़ी प्यारा भी लग रहा है। और भाई ये तो घटना ही घट गई मेरे साथ। देखो इतना बड़ा पॉट, दस इंच का पॉट है और मेरे को लगा कि ये पौधा पता नहीं कितना बड़ा होगा और मैं इसमें ना पूरे तीन पौधे लगा देती हूँ इस तरह के, तो अच्छे से कवर अप हो जाएगा पूरा हमारा पॉट। बट देखो इसका साइज़ देखो भाई, इतने छोटे छोटे फूल निकल रहे हैं, तो मुझे ना गड़बड़ लग रही है कुछ समर फ्लावर plant की। तो मुझे अब ताका झांकी और रिश्तेदारों के घर और थोड़ा अपने पड़ोसियों के घर ताका झांकी करनी पड़ेगी, क्योंकि मैं इतने छोटे छोटे फूलों से काम नहीं चला सकती भाई। मुझे तो बड़े बड़े वाले फूल चाहिए जो कि पूरा घेरा डाल ले मेरे गार्डन। और उसी के साथ चलो पीस लिली के पास पहुंच चुके हैं, तो पीस लिली का रिव्यू दे देते हैं। माताश्री को मैं कहती हूँ कि डेली पानी मत दिया करो, बट फिर भी उनको दे देते हैं ये पानी और इनका हाल कुछ ऐसा हो गया, इनको तो ना धूप चाहिए होती है, ना ज़्यादा पानी चाहिए होता है और दोनों चीज़ें इनको अच्छे से मिल रही हैं तो इनका हाल अभी कुछ ऐसा है। पाँच महीने पहले ख़रीदी थी, विंटर में ख़रीदी थी, ये गलती हुई मुझसे और फिर ये बेचारी रुक गई एकदम इनकी ग्रोथ जो भी बड़ी हुई थी और अभी तक इनका हाल कुछ ऐसा है भाई। तो मैंने तो सोचा था कि दोनों की रिव्यूज़ एक साथ दे दूँगी, बट एक के रिव्यूज़ ने ही पूरे बारह मिनट ले लिए हैं। तो अब सोच रही हूँ कि एक ही के रिव्यूज़ रहने देती हूँ, बाकी के रिव्यूज़ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूँगी। ओके मित्रों, अब एक प्यारा सा कमेंट तो मेरे गार्डन रोज़ के लिए भी बनता है। तो आज का ये winter flower plants का आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट करके तो ज़रूर बताएँ और साथ में मेरे गार्डन रोज़ की तारीफ़ भी ज़रूर करके जाएँ। और ये जो हमारा सुंदर सा एक और मेहमान खिलने वाला है, इसकी तारीफ़ तो आप जब खिलेंगे तभी करते हैं ना। दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे।